नमस्ते, मैं पल्लवी हूं और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। प्रदेशों में सबसे उत्तम उत्तर प्रदेश ही तो है। यहाँ पे पुलिस एकदम लॉ एंड ऑर्डर बनाकर चलती है। महिला सुरक्षा की तो आप बात ही मत करिए। रात के 12 बजे गहने लाद कर सुनसान सड़कों पर भी अगर महिला निकल जाए तो क्या मजाल है किसी की कि वो छू दे। इस तरीके का law and order Uttar Pradesh में है। क्या कर रहे हैं, यकीन नहीं हो रही आपको? अरे भाई, ये बात मैं थोड़ी कह रही हूँ, ये बात गृह मंत्री Amit Shah कह रहे थे। आपको याद तो होगा ही, उन्होंने कहा था कि रात के 12 बजे भी अगर इस प्रदेश में या पूरे देश में महिलाएं सोना लाद कर जो है स्कूटी से निकल जाएं तब भी उनको छूने की हिम्मत जो है वो किसी के पास नहीं है। महिला सुरक्षा के नाम पर पूरे देश में एकदम मस्त, एकदम कड़क व्यवस्था कर दी गई है। इस तरीके की बात कही तो गई थी ना। हम इस वीडियो में Amit Shah वाली वो जो बाइट है वो भी आपको दिखाएंगे, लेकिन अब आपको मैं बताने जा रही हूं कि खाकी वर्दी की खुद की Head Constable तक भी सुरक्षित नहीं है। और ये पूरी कहानी किसी जंगल राज या किसी ऐसी जगह की नहीं है भाई, उत्तर प्रदेश की बात है। अब आप सुन रहे होंगे तो आपको हैरानी होगी कि उत्तर प्रदेश में एक महिला Head Constable के साथ सरेआम सड़कों पर जो किया गया है वो अपने आप में बड़ा शर्मसार है। और फिर से सवाल हो जाता है कि खाकी वर्दी जो है वो सुरक्षित ही नहीं है। मतलब सोच कर देखिए, कोई आम घरेलू महिला होती तो मान भी लिया जाता कि चलो ठीक है, इस तरीके की हिंसा हो गई होगी, लेकिन खाकी वर्दी की खुद की एक Head Constable के साथ इस तरीके की घटना हो जाती है और घटना के बाद वो जो आरोपी होता है उसका चेहरा बिगाड़ देता है उस महिला कांस्टेबल का, उसका दांत तोड़ देता है। सुन रहे हैं आप, उत्तर प्रदेश के Kanpur में एक महिला Head Constable अपने ससुराल करवा चौथ मनाने जा रही थी और लिफ्ट देने के नाम पर एक युवक ने उसके साथ दरिंदगी की। वो महिला उसको रोकने की कोशिश करती है और रोकने में ही जो है वो जो आरोपी होता है वो उसको एक मुक्का मारता है और मुक्के की वजह से जो है उस महिला Head Constable का दांत टूट जाता है। इसके बाद इस तरीके की घटना हो जाती है और अचानक से मेरे जहन में वो वीडियो याद आ जाता है कि Amit Shah ये कहा करते थे कि रात के 12 बजे सोना लाद कर अगर महिलाएं निकल जाएं तो भी छूने की हिम्मत किसी के पास नहीं है। ना तो रात का 12 बज रहा था और ना तो महिला ने सोना लादा हुआ था और ना तो महिला अबला या कमजोर थी।
कोई भी त्योहार हो, छठ का हो, दीपावली का हो, 16 साल की बच्ची गहने लाद कर स्कूटी पर रात को 12 बजे भी यूपी की सड़कों पर निकल सकती है, कोई डर का।
महिला खुद Head Constable थी, उसके बावजूद भी आरोपी जो था उसने इस तरीके की हिमाकत की है, इतनी बड़ी जुर्रत की है। अब आप सोच कर देखिए कि उस प्रदेश में जिसमें लॉ एंड ऑर्डर की दुहाई दी जाती है, उस प्रदेश में जिसमें कानून व्यवस्था एकदम कड़क है, सॉलिड है, इस तरीके की बात कही जाती है, हर सुबह से लेकर शाम तक हमारे देश के, प्रदेश के नेता लोग ये बात कहा करते हैं और सबसे ज़्यादा राम राज कहीं पर आया है तो वो उत्तर प्रदेश में ही आया है। अयोध्या में राम मंदिर बनने से लेकर उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री लॉ एंड ऑर्डर इतना बेहतर बना चुके हैं, उसके बावजूद भी इस तरीके की घटना क्यों हो गई, ये बड़ा सवाल पूछा जाना चाहिए या नहीं कि आरोपी ने किसी भी महिला के गिरबान पर हाथ डालने से पहले एक बार भी उसे उत्तर प्रदेश पुलिस का डर क्यों नहीं सताया? क्या पुलिस सिर्फ एनकाउंटर माहिर हो चुकी है? वो आरोपियों को रोकने में एकदम बेकार हो चुकी है, नकारा हो चुकी है। अपना खौफ और डर वो शायद आरोपियों में उस तरीके से ना बना पा रही हो, इसी इसी वजह से जो है इस आरोपी ने इस तरीके की घटना को अंजाम दिया है। ये जो महिला है वो Head Constable है और अयोध्या में तैनात है और अभी ये बताया जा रहा था कि Kanpur में अपने ससुराल जो है वो जा रही थी और जाते वक्त पहले तो उन्होंने जो है वो साधन का इस्तेमाल किया और क्योंकि गांव जाते वक्त कोई ऑटो और ये सारी चीज़ें नहीं मिलती है तो वो महिला पैदल जा रही थी, तभी आरोपी ने जो है उसे लिफ्ट देने की बात कही और लिफ्ट देने के नाम पर जैसे ही उसने अंधेरा देखा वैसे ही महिला पर टूट पड़ा और महिला को एक खेत में जबरदस्ती ले गया, उसके साथ दुष्कर्म करने लगा। उसके बाद महिला चिल्लाती है, चीखती है और जब महिला की आवाज़ लोगों तक पहुंचने लगती है, ऐसा आरोपी को लगता है, तो वो महिला की आवाज़ को दबाने के लिए, बंद करने के लिए उस महिला को मारता है घूसा और घूसे की वजह से जो है वो दांत टूट जाता है। महिला ने भी बचाव के लिए जो है वो उसको काटा, उसकी हाथ पर जो है काटने का प्रयास किया और इसी जद्दोजहद में, इस चीखा चीखम चिल्ली में जो है वो लोग इकट्ठा हो जाते हैं, आरोपी भाग निकलता है। महिला किसी तरह जो है वो अपने ससुराल पहुंचती है और पूरी घटना बताती है। उसके बाद पूरी घटना सुनने के बाद परिवार वाले जो है वो जाकर थाने में ये सारी रिपोर्ट लिखाते हैं। घटना जो है वो सेना पंचिम पारा क्षेत्र की है। सेना पंचिम पारा थाना क्षेत्र में जाकर महिला जो है वो अपने बारे में बताती है कि वो अयोध्या में तैनात है, Head Constable है और लिफ्ट देने के बहाने एक युवक ने उसके साथ दुष्कर्म किया। उसके बाद ये है कि आरोपी ने महिला Head Constable के साथ मारपीट भी की, दुष्कर्म भी किया और महिला जो है इस तरीके का एफआईआर लिखा कर आती है। उसके बाद ये बताया जाता है कि ये जो आरोपी है, आरोपी का नाम जो है वो कल्लू उर्फ धर्मेंद्र पासवान है, उसे पकड़ लिया गया है और उस पर जो है वो एक्शन लिया जा रहा है। इस तरीके की बात अब कही जा रही है। लेकिन वही सवाल खड़ा हो जाता है ना, जिस सवेरे से लेकर शाम तक हमारे देश में इस तरीके का गुणगान किया जाता हो, तब खाकी वर्दी खुद भी सुरक्षित ना हो, तो अपने आप में एक बड़ा सवाल खड़ा होता है कि ये जो आरोपी हैं ये इस तरीके से महिलाओं को शिकार बनाते हैं कि आप समझ भी नहीं सकते कि आप अपनी बेटियों को पढ़ने के लिए बाहर भेजें या ना भेजें। हर चौक चौराहे पर खड़े ये जो दुष्कर्मी हैं ये सिर्फ एक अबला और एक लड़की को सुनसान सड़क पर मिलने का इंतजार नहीं करते। ये किसी भी तरीके से कि, किसी भी समय जो है आपके ऊपर हाथ डाल सकते हैं, झपट्टा मार सकते हैं। ये वो गिद्ध हैं जो चौतरफा निशाना बनाने की कोशिश करते हैं, बस इन्हें किसी भी वक्त मौका मिल जाए तो ये सोचने की बात है कि जब सवेरे से लेकर शाम तक अखबारों की सुर्खियों से लेकर अंत तक ये बात कही जा रही है कि लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो गया, हो गया, हो गया, तो कैसे बेहतर हो गया, ये बड़ा सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि इस तरीके की घटना पहली बार हुई है। अरे भाई, एक घटना तो ये हुई है कि जो पुलिस था उसने ही एक लड़की के साथ इस तरीके का दुष्कर्म किया और इस तरीके का दुष्कर्म वो 100 किलोमीटर की यात्रा में करता रहता उस लड़की के साथ। जब खाकी वर्दी में बैठे कुछ लोग की मानसिकता ही ऐसी है कि वो खुद इस तरीके की गंदी मानसिकता से ग्रस्त हैं, तो लॉ एंड ऑर्डर बेहतर करके आप महिलाओं को कैसे ही सुरक्षित रख पाइएगा और कैसे ही आप महिलाओं को व्यवस्थित कर पाएंगे जब खाकी वर्दी के जवानों में इस तरीके की हैवानियत खुद ही भरी पड़ी है। इस चीज़ को लेकर सोशल मीडिया पर बहुत सारी चीज़ें जो है वो कही गई। मैं चाहती हूँ अखिलेश यादव ने जो कहा है वो आप सुनिए।
बेटियों के साथ अन्याय हो रहा है और बेटियों के साथ साथ इतना कानून व्यवस्था जीरो हो गई है कि बताइए पुलिस के साथ ही घटना हो जा रही है। सुनने में आ रहा है कि Kanpur में पुलिस की महिला कांस्टेबल या कोई पदाधिकारी थी, कांस्टेबल, उसके साथ ये घटना हुई हो। सोचो, पुलिस के साथ घटना हो गई हो। और उसी शहर Kanpur में पुलिस के यहां पकड़े गए कितने, 25 लाख रुपए। और याद कीजिए, पहले चांदी पकड़ी गई थी, आज पैसे पकड़े गए। पूरा पुलिस चला रही है सरकार को। ये स्थिति पैदा हुई है, केवल एक जिले में नहीं, हर जिले में ये स्थिति है।
सुन लिया आपने। सुप्रिया श्रीनेत भी इस मैटर पर जो है वो ट्वीट करती हैं और कहती हैं कि यूपी की लड़कियां गहने लाद कर रात को 12 बजे स्कूटी से सड़कों पर चल सकती हैं और वो कॉमा लगाकर अमित शाह लिखती हैं, यानी कि अमित शाह की लाइन को उन्होंने कोट किया है। आगे वो लिखती हैं कि कल शाम यूपी में महिला पुलिस Head Constable का घर जाते वक्त रेप हो गया। इस तरीके की बात जो है वो सुप्रिया श्रीनेत कह रही हैं। और ऐसा नहीं है कि इस तरीके से सिर्फ दो चार चंद लोगों ने ये सवाल खड़ा किया है, ऐसे बहुत सारे सवाल जो लगातार खड़े किए गए हैं विपक्ष की तरफ से, चिंता करने वाले लोगों की तरफ से। लेकिन हैरानी तो तब होती है ना जब देश में जिनके ऊपर सुरक्षा की जिम्मेदारी है, जो रक्षक हैं, वही भक्षक बने पड़े हैं, तो क्या ही किया जा सकता है। लड़की के साथ दुष्कर्म करने का ये जो मामला है, छेड़छाड़ करने का ये जो मामला है, वो करने वाला कोई और नहीं, पुलिस वाला ही था। ये देखिए आप ये तमाम न्यूज़ आर्टिकल्स। और इस तरीके की घटनाओं से बड़ा सवाल यही खड़ा हो जाता है कि इसी पुलिस के बिना पर ये कहने की कोशिश योगी जी की तरफ से की जाती है कि इन्हीं जवानों की वजह से या इन्हीं धुरंधर लोगों की वजह से ये महिलाओं को सुरक्षित कर पाएंगे। तो योगी जी एक्शन लीजिए इन लोगों पर भी, क्योंकि ये लोग खुद ही जो रक्षक हैं वो खुद ही भक्षक बने पड़े हैं, तो इनसे हमारे प्रदेश की महिलाएं कैसे ही सुरक्षित हो पाएंगी। और इनके डर से महिलाएं अगर अपने आप को घर में कैद करने लगें तो देश और प्रदेश का विकास संभव नहीं है, क्योंकि किसी भी देश और प्रदेश के विकास के लिए महिलाओं की भागीदारी उतनी ही ज़रूरी है जितना पुरुषों की। आधी हिस्सेदारी अगर घरों में बैठ जाए अपने आत्मरक्षा के सम्मान के लिए, अपने स्वाभिमान के लिए, या ये कह दें कि अपनी जो है आत्मरक्षा के लिए अगर महिलाएं घर में सिमट जाएं तो क्या ही आपका लॉ एंड ऑर्डर है और क्या ही महिला सुरक्षा के नाम पर आप सवेरे से लेकर शाम तक गुणगान करते हैं। हर टीवी से लेकर अखबार तक, हर सोशल मीडिया से लेकर हर जगह यही एक चीज़ छपती है कि महिलाओं को सशक्त करने के लिए, महिलाओं को मजबूत करने के लिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देने के लिए हमने जो है वो सबसे बेहतर काम किया है। और एक लाइन तो आपके ही है ना कि महिलाओं के सम्मान में बीजेपी मैदान में, तो कैसे होगा महिलाओं का सम्मान और कैसे हो पाएंगी महिलाएं सुरक्षित, ये बड़ा सवाल है। क्योंकि लूट का माल पुलिस भी खा रहे हैं और चोर भी खा रहे हैं। ये भी मामला जो है, इस तरीके के मामले जो है वो बड़े आ रहे हैं उत्तर प्रदेश से, और इन खाकी वर्दी के जो लोग हैं इन पर ही जो है वो बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है। बाकी नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप Bharat ek nayi soch देख रहे हैं। इस तरीके से इन मुद्दों पर बात करना इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि मैं खुद एक महिला हूँ और महिला सुरक्षा के नाम पर अखबारों में, बैनरों में न जाने कहाँ कहाँ, न जाने क्या क्या लिखा पढ़ा और सुना जाता है, लेकिन हकीकत ये है कि ज़मीन पर इस तरीके की चीज़ें हुए जा रही हैं, हुए जा रही हैं, हुए जा रही हैं और रोकने के नाम पर सिर्फ विज्ञापन छप रहे हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बता सकते हैं। और सवाल इसलिए भी इनसे पूछा जाना चाहिए क्योंकि ये सबसे ज़्यादा अपनी तारीफ में इस तरीके की लाइन लिखकर ये कहा करते हैं कि हमारे समय में और हमारे काल में महिलाएं ज़्यादा सुरक्षित हैं। तो बताइए ना कि खाकी वर्दी के एक Head Constable के साथ इस तरीके की चीज़ें हो जा रही हैं तो आम महिलाएं अपने आप को कितना सुरक्षित महसूस कर पाएंगी, और अगर उनके मन में किसी तरीके का डर, भय या इस तरीके की चीज़ें बैठ गई हैं तो वो अपने आप को कैसे सुरक्षित करें। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक कर लिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। और अगर आप हमारा ऐप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर पर हमारा एक ऐप है Bharat ek nayi soch के नाम से, आप उसे भी ज़रूर डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।